वेलकम फ्रेंड आपके अपने यूटूब चैनल इंडियन जीटेप कर आपका फिर से स्वागत है साथ हो आज हम आपको टोटल सेलरी केल्पूरेट करके बताएंगे चाहे जीपीफ का करमचारी हो और कितना उसका डिड़क्षन होगा और इसके बाद नेट सेलरी उसको कितनी मिलेगी यह सारी डिटेल में आप आज हमको बताने वाले हैं इससे पहले साथ है अगर आप मरे चैनल पर नहीं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बेल ला चुक है तो उसके पहले हमारे पास बेसिक पर होती थी अब हमारे पास लवल आ चुके तो आप अपना लेवल यहां डाल सकते हैं जानि कि अगर आपका लेवल सिक्स है तो ग्रेड पेस बैलीश्यो में आएगा और उसके बाद बैसिक पर डालेंगे आपकी बेसिक सना इसके बाग दो सरो चो तीज परसेंट का है चो टिस परसेंट का क्लगई क्लेट करके दोनों निखाल सकते हैं एकल अग THEY करना है कि जो भी सब्सक्राइब देख सकते हैं नीच आपकी ग्रोज सेलरी आ चुकी है 53,392 में इस करमचारिक सेलरी है जिसका बेसिक पे 37,600 है और उसके बाद आप देख सकते हैं डिड़क्सन इसका जीरो है और उसके बाद सेलरी आपकी 53,392 तो हमें यहां देख सकते हैं जो NPS है इसका वो हमारे पास क्योंकि यह जीपेफ का इंपलोई है तो जीपेफ इसका कटा नहीं है तो यहां पर अगर आप जीपेफ डालना चाहे तो आप जीपेफ डाल सकते हैं मानके चलो इस करमचारी का 10, जीपेफ करता है मैंने तो आपकी जो नेट सेलरी वो आ चुकी 43,392 रुपे तो अब इसके बाद हम आपको बताएंगे कि NPS के करमचारियों के लिए कितने सेलरी आएगी यहां पर हम सेलेक्ट कर लेंगे सेकंड ओप्सन NPS वाला और यहां से सेलेक्ट करने के बाद फिर द सेलेक्ट होना है उसके बाद आप यहां से सेलेक्ट कर लिया है तो हम आप पास सेलरी टोटल आ चुकी 62,260 रुपे जो गी 34 परशेंट डिये के साथ हमें मिलेगी उसमें आपका डिडेक्शन 5,038 रुपे हो जाएगा तो टोटल जो नेट सेलरी आपकी मिलेगी 37,222 अगर आप भी 34% डिये के साथ सेलेक्ट करना चाते हैं तो मैंने इस सेलरी केल्कूलेटर के लिंग डाल दिया आप वहां से जाकर डेवलोड कर सकते हैं और अपना सेलरी केल्कूलेट कर सकते हैं